दोस्तों, मार्केट में इन्वेस्टमेंट के अलावा अगर कोई वर्ड आपने सुन रखा होगा तो वो है हेजिंग। अब ये एक परसेप्शन है कि हेजिंग जो है वो बड़े लोगों का ही खेल है, छोटे लोग हेजिंग नहीं कर सकते हैं, जो कुछ हद तक सही भी है क्योंकि हेजिंग करने के लिए आपको ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट पड़ती है और बड़ा और छोटा ये इसी का डेफिनेशन है कि आप कितना कैपिटल अपना हेजिंग के लिए यूज कर सकते हैं। अब काफ़ी बार लोगों को हेजिंग के बारे में जानने की एक उत्सुकता रहती है, जिस वजह से मैंने ये सोचा कि इस पर एक एजुकेशनल वीडियो बनाकर मैं आप सभी के साथ एक नॉलेज एक्सचेंज करने का प्रयास करता हूं। तो आज का वीडियो है बड़ा काम का, इसे बिल्कुल भी आप स्किप नहीं कीजिएगा, पूरी तरह से ध्यान से देखिएगा ताकि हर एक बात आपको अच्छे से समझ में भी आए। तो शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। अब हेजिंग की दोस्तों काफी सारी स्ट्रेटेजीज होती है, लेकिन एक बिगिनर के लिए मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि nifty future एंड ऑप्शंस की जो स्ट्रेटेजी है वो सूटेबल रहती है, जैसे एक बिगिनर अपने हेजिंग वाली इस ट्रेडिंग की जर्नी की शुरुआत कर सकता है। और इसमें रिक्वायरमेंट भी बहुत ज़्यादा नहीं होती है, केवल दो, पहली कैपिटल और दूसरा एक ओपिनियन कि आपको क्या लगता है कि जो मार्केट की डायरेक्शन है, जो निफ्टी का एक डायरेक्शन है, वो किस तरीके से यहाँ पर आने वाले समय में इवॉल्व होगा, क्या वो नीचे की तरफ ज़्यादा जाएगा या तो वो अप ट्रेंड की तरफ ज़्यादा जाएगा। आप इस स्ट्रेटेजी को कैसे यूज करते हैं प्रॉपर डेमोन्स्ट्रेशन देखकर मैं आपको समझाऊंगा, प्रैक्टिकल एग्जांपल्स भी कवर करूंगा। तो यहाँ पर जो मैं प्लेटफॉर्म रेफर करूंगा ये सारी डेटा के लिए वो करूंगा Groww का। जी हाँ, Groww सिर्फ म्यूचुअल फंड्स ही नहीं बल्कि एफ एन ओ ट्रेडिंग को भी सपोर्ट करता है। वैसे और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन Groww को कौन सी चीजें खास बनाती हैं दूसरों से, यहाँ आपको किसी भी सिक्योरिटी का ऑप्शन चेन काफी सिंप्लीफाइड तरीके से देखने को मिलता है। ओपन इंटरेस्ट के आधारित आपको टॉप ट्रेड, स्ट्राइक चेन्स और वॉल्यूम की इंफॉर्मेशन मिल जाती है, जिससे आपका काफी समय बच जाता है। और इसका एक्सपीरियंस कैसा रहता है वो हम हमारे वीडियो के दौरान देखने ही वाले हैं। इस स्ट्रेटेजी के साथ जो भी डेटा, जैसे मैंने कहा, रेफर मैं इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से करूंगा, तो आपको हर एक स्टेप में इस प्लेटफॉर्म की एक अलग-अलग यूनिक फीचर्स के बारे में भी जानकारी प्राप्त होती रहेगी। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आप Groww ऐप को डाउनलोड कर सकते हो और ये पूरी जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस स्ट्रेटेजी को आप आसानी से Groww ऐप के माध्यम से भी समझ के अपनी वर्किंग करके इसे एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब एज अ फर्स्ट स्टेप, जैसे मैंने इंट्रो में आपको बताया था कि आपके पास एक ओपिनियन होना चाहिए। अब जैसे मुझे लगता है कि यहाँ से मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगी, तो यहाँ पर मैं सिंपली सर्च करूंगा nifty futures, ठीक है। निफ्टी जैसे ही मैं यहाँ पर फ्यूचर टाइप करूंगा तो आ जाएगा निफ्टी थर्टी जून फ्यूचर या ट्वेंटी एट जुलाई फ्यूचर। अब थर्टी जून फ्यूचर काफ़ी नज़दीक वाला हो जाएगा, तो मैं ट्वेंटी एट जुलाई वाले फ्यूचर पे क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर मुझे उसकी वो वैल्यू दिखा रहा है पंद्रह हज़ार छः सौ एक, ठीक है, जिस समय मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब यहाँ पर नीचे आपको एक बहुत ही काम का फीचर Groww ऐप में देखने के लिए मिलता है, जो है ऑप्शन चेन। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस के अलग-अलग कॉल और पुट के वैल्यूज दिखेंगे। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं जो स्पॉट है वो पंद्रह हज़ार पाँच सौ छप्पन के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पर ये स्पॉट है। जो लेफ्ट साइड है ये कॉल है और जो राइट साइड है ये पुट के प्राइस से ऊपर मेंशन है, ठीक है, ये पुट है और ये कॉल है। अब यहाँ पर अगर मेरा एक ओपिनियन है कि निफ्टी यहाँ से ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर सिंपली नीचे स्क्रॉल करूँगा और सोलह हज़ार तीन सौ के आसपास की लेवल है जहाँ पर इस कॉल की वैल्यू है एक सौ चौदह रुपये की, ठीक है, हंड्रेड एंड फोर्टीन रुपीज़ की, क्योंकि सोलह हज़ार तीन सौ यहाँ से आठ सौ पॉइंट आगे की मैं यहाँ पर एक जर्नी को तय कर रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि निफ्टी शायद 28 जुलाई तक 16,300 को नहीं तोड़ेगा। तो इसे सिंपली मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर और इसके बाद मैं इसे यहाँ पर वॉच लिस्ट पे भी लगा दूंगा, ठीक है। एक जो मेरी वॉच लिस्ट है उसमें ये ऐड हो चुका है। बाय द वे आप Groww पर मल्टीपल वॉच लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हो। अब होगा क्या ना दोस्तों, यहाँ पर मुझे क्या देखना है कि इसका जो प्रीमियम है वो कितना है। अभी देखिए 16,300 आज निफ्टी नहीं चल रही है, तो ये जो 114 रुपीस है ये प्रीमियम है। जैसे ही दिन बीतते जाएंगे और अगर निफ्टी यहीं पर ही रही, एक ऐसे एग्जाम्पल के लिए लेते हैं, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। अगर निफ्टी यहाँ से बढ़ी तो ये थोड़ा थोड़ा इसमें आपको बढ़त देखने के लिए मिलेगी, ये थोड़ा थोड़ा बढ़त आपको ज़रूर दिखाएगा। लेकिन अगर 28 जुलाई को निफ्टी 16,200 पर भी आके रुक गई तो भी ये ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि ये आउट ऑफ द मनी का कॉल है, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि मेरा ओपिनियन है कि 16,300 शायद निफ्टी नहीं जाएगी, तो मैं सिंपली इसे राइट कर दूंगा। राइट करने का मतलब ये होता है कि मैं इसे सेल कर दूंगा। अब जब भी आप callwriting करते हो, यानी कि सेलिंग करते हो, यानी कि option writing करते हो, चाहे पुट या कॉल, तो आपको मार्जिन भरना पड़ता है। एक सवा लाख डेढ़ लाख रुपए के आसपास की मार्जिन की वैल्यू होती है। जब भी आप करोगे तो आपको वहां पर वो दिखा भी देगा। इस तरीके से आप क्या कर रहे हो, आप ये एक ओपिनियन अपना स्ट्रांग बना रहे हो कि 16,300 अगर मार्केट नहीं जाएगी तो ये 114 रुपीस आपको मिल जाएंगे। अब ये सिर्फ 114 रुपए के लिए हम लोग कर रहे हैं, जी नहीं, ये 50 का लॉट रहता है। तो यहाँ पर 114 को आप जब ऐसे 50 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये टोटल प्रीमियम आपको मिलेगा 5700 रुपये का। अब आप कहोगे 1 लाख रुपए लगाएंगे और 5700 ही मिलेंगे, तो यहाँ पर प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बनती है। यहाँ पर जो भी option writing करते हैं थोड़ी गेम वो मुझे कंट्रोल में लगती है। अब आप बोलोगे कि अगर निफ्टी 16,500 हो गई तो क्या होगा? अगर 16,500 चली गई निफ्टी तो इस कॉल की वैल्यू 114 से बढ़कर 200 रुपये हो जाएगी और ये इन द मनी हो जाएगा। 16,300 से ऊपर जितनी भी वैल्यू 28 जुलाई निफ्टी की रही उतनी वैल्यू इस कॉल की होने वाली है। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। लेकिन इस रिस्क को कैसे मिटिगेट करते हैं, अब जब भी ये 16,300 के आसपास आ जाए निफ्टी, उस समय अगर आपको लगे मार्केट एक अप ट्रेंड में चल रहा है, तो उस केस में यूजुअली मैं क्या करता हूं, मैं निफ्टी का एक फ्यूचर बाय कर लेता हूं उसी महीने का, 28 जुलाई का ही जो एक्सपायरी रहेगा। अब उसमें क्या होता है कि अगर निफ्टी 16,500 तक चली गई जुलाई एंड तक, 28 जुलाई तक, तो वहां पर फ्यूचर से मेरी कमाई होती है 200 रुपये की।
और ऑप्शन में मेरे को यहाँ पर जो ये कॉल मैंने राइट किया था, जो सेल किया था, उसकी 28 जुलाई को जो वैल्यू रहेगी वो दो सौ रुपये की रहेगी। तो वहाँ पर मेरा जो 200 का लॉस था वो फ्यूचर से मेरा सेट ऑफ हो गया। फ्यूचर में मैंने जो कमाया भैया मेरा यहाँ पर वो चला गया। लेकिन ये एक सौ चौदह रुपये का जो प्रीमियम है दोस्तों, ये घटता जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा। ये अगर आपका दिन उस तारीख पे आ गया 28 जुलाई पे, तो इसकी वैल्यू कुछ नहीं रहेगी। 16,500 पे निफ्टी रहेगी तो ये मान लीजिए 205, 210 रुपए के आसपास यूजुअली रहता है। जितना मेरा अनुभव है मैंने उतना उसमें ऐसे ही देखा है कि 10-15 रुपए का रहता है। फिर भी आपको 100 रुपए की यहाँ पर कमाई हो जाएगी, इंटू 50 कर लोगे तो 5000 रुपए की कमाई हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं आउट ऑफ द मनी जो कॉल होते हैं उससे राइट करने की ये जो स्ट्रेटेजी आपको समझा रहा हूँ, और उसमें अगर आप फंस जाओ तो nifty future को बाय करके कैसे उस रिस्क को मिटिगेट करते हैं, इस चीज़ को आपके साथ एक्सप्लेन करने का ये प्रयास कर रहा हूँ। और ये सेम स्ट्रेटेजी आप विपरीत भी कर सकते हो, यानी कि आप मान लीजिए 14,500 का पुट को राइट कर रहे हो, यानी कि सेल कर रहे हो, दोनों दूर के हैं, देखिए 16,300, 14,500 दोनों दूर के हैं। तो वहां पर अगर निफ्टी गिर गई तो उस केस में आप nifty future को शॉर्ट करके, अगर वो इन द मनी आ गया, शॉर्ट करके कर सकते हो। लेकिन एक चीज का आप ध्यान रखिएगा, यूजुअली सबसे ज्यादा गलती लोग यहीं पर कर लेते हैं। मान लीजिए निफ्टी अभी आप बैठे हो, देख रहे हो 16,300 पे आ गई है, आज 26 जुलाई का दिन है, एक एग्जाम्पल लेते हैं, उसमें आपने एक निफ्टी का फ्यूचर बाय कर लिया, ठीक है। अब हुआ क्या, वापस निफ्टी जो है वो 16,300 से नीचे गिरने लगी, तो वहां पर आपको फ्यूचर से निकल आना है, नहीं तो आपको उसमें घाटा हो जाएगा। तो इस चीज़ को थोड़ा एक्टिवली करना पड़ता है, ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस काम होता है दोस्तों। यहाँ पर आपको स्पॉन्टेनियस तरीके से काम करना होता है। ये शेयर्स की तरह नहीं है कि बाय करके हम सो गए, आज नहीं तो कल आगे चल के कंपनी ग्रो करेगी, बिजनेस बढ़ेगा तो शेयर वैल्यू भी बढ़ेगी। यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा अलर्ट होके काम करना पड़ता है। लेकिन इससे अगर आप थोड़ा प्रैक्टिस करते हो, पेपर ट्रेडिंग करते हो, तो वहाँ पर आपको थोड़ा कितना अच्छा इंडिकेशन मिल जाएगा। एक बार आपकी प्रैक्टिस स्ट्रांग हो गई, उसके बाद ही आप मेहनत के अपने जो पैसे हैं स्ट्रेटेजी में लगाइएगा। और मैं तो बोलूँ अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो शौकिया तौर पे आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस में बिल्कुल भी एंट्री नहीं कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर एक और चीज़ का भी रिस्क बहुत बड़ा होता है। मान लीजिए 26 जुलाई को 16,250 पर निफ्टी क्लोज हुई और अगले दिन निफ्टी खुली 16,400 पे, तो उस केस में भी आपका घाटा हो सकता है। तो इस रिस्क को भी आपको हमेशा फैक्टर करना चाहिए। तो उम्मीद है आपको ये स्ट्रेटेजी समझ में आ गई होगी। देखिए ये काम काफी ज्यादा डेंजर होता है, यहाँ पर आपको बहुत ही सोच समझ कर काम करना होता है। पहले अच्छे से सीख लें और उसके बाद अगर मन करे तो ही करें, जरूरी नहीं है कि आपको ये काम करना ही है। और इसे करने के लिए एक अच्छा खासा मार्जिन भी लग जाता है, जिस वजह से आप इसे स्मॉल अमाउंट से स्टार्ट नहीं कर सकते। हाँ, कॉल और पुट जब आपको खरीदने हैं तो वो कम पैसों में आप कर सकते हो। उसके रिलेटेड अगर किसी स्ट्रेटेजी की आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे कमेंट्स में लिखिए, मैं ज़रूर उस स्ट्रेटेजी को भी सिंप्लीफाई आपके लिए करूंगा और आपके साथ एक वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज करूंगा। और मुझे आशा है कि आपको Groww app का एफ एन ओ सेक्शन काफ़ी पसंद आया होगा। आप Groww को ज़रूर ट्राई करें, नीचे आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक के माध्यम से आप ऐप को डाउनलोड करें।
साइन अप करें, अपना डीमैट अकाउंट, अपना ट्रेडिंग अकाउंट जो है वो घर बैठे ऑनलाइन आप ओपन कर सकते हो। इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियोस क्रिएट किए हैं, ऊपर आए बटन में मैं उन वीडियोस की लिंक भी आपके साथ शेयर कर लूंगा ताकि आपको एक एक्शनेबल इनपुट प्राप्त हो सके। तो इसी के साथ करते हैं कंक्लूड आज के इस एजुकेशनल वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।